नमस्कार बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में अपठित गद्यांश पढ़ने वाले हैं। उसे मैं पढ़कर आप लोगों को समझाऊँगी कि कैसे करना है। यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया हुआ है जिसे मैं पढ़ के आप लोगों को बता रही हूँ। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। इसके सिर के ऊपर लगी कलगी को देखकर लगता है जैसे किसी राजा के सिर पर मुकुट है। बादलों को देखकर यह अपने पंख फैलाकर नाचने लगता है। इसकी सुंदर पूंछ किसी रंग बिरंगे छाते की तरह लगती है, जो बरबस हमारा मन मोह लेती है। इसकी अनुपम सुंदरता के लिए ही हाँ इसे राष्ट्रीय पक्षी घो, राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया है। तो ये था पैराग्राफ। इस पैराग्राफ से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। तो प्रश्न है, मोर को क्या कहा जाता है? इसका आंसर आप लोगों को इस पैराग्राफ में ढूंढ कर लिखना है, जो मैं बता रही हूँ लिख कर। मोर को क्या कहा गया? मोर को राष्ट्रीय पक्षी कहा गया है। प्रश्न नंबर दो, पंख फैलाकर मोर कब नाचता है? आंसर, बादलों को देखकर यह अपने पंख फैलाकर नाचने लगता है। मोर की कलगी कैसी लगती है? मोर की कलगी किसी राजा के सिर पर मुकुट जैसी लगती है। मोर की सुंदर पूंछ किस तरह मन को भाती है? इसकी सुंदर पूंछ किसी रंग बिरंगे छाते की तरह लगती है, जो बरबस हमारा मन मोह लेती है। तो ये था अपठित गद्यांश। आप लोग इसे अच्छी तरह से समझें और करने की कोशिश करें। इसके बाद हम लोग अपठित गद्यांश से अभ्यास भी करने वाले हैं, प्रैक्टिस वर्क भी करेंगे। ये आप लोगों को मैंने करके समझाया है कि कैसे अपठित गद्यांश करते हैं, ठीक है। तब तक के लिए नमः शिवाय। घर पे रहें और सुरक्षित रहें।